अथ श्रीयोगवासिष्ठे मुमुक्षुव्यवहारप्रकरणे सप्तदशः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। एवमन्तर्विवेको यः स महानिह राघव। योग्यो ज्ञानगिरः श्रोतुं राजेवो नय भारतीम्। अवदातो वदातस्य विचारस्य महाशयः। जडसङ्गोज्झितो योग्यः शरदिन्दोर्यथा नभः। त्वमेतया खण्डितया गुणलक्ष्म्या समाश्रितः। मनोमोहहरं वाक्यं वक्ष्यमाणमिदं शृणु। पुण्यकल्पद्रुमो यस्य फलभारानतः स्थितः। मुक्तये जायते जन्तोस्तस्येदं श्रोतुमुद्यमः। पावनानामुदाराणां परबोधैकदायिनां वचसां भाजनं भूत्यै भव्यो भवति नाधमः। मोक्षोपायाभिधानेयं संहिता सारसंहिता। त्रिंशद्वे च सहस्राणि ज्ञाता निर्वाणदायिनी। दीपे यथा विनिद्रस्य ज्वलिते सम्प्रवर्तते। आलोको निच्छतोऽप्येवं निर्वाणमनया भवेत्। स्वयं ज्ञाता श्रुता वापि भ्रान्तिशान्त्यैकसौख्यदा। आप्रेक्ष्य वर्णिता सद्यो यथा स्वर्गतरङ्गिणी। यथा रज्ज्वामहिभ्रान्तिर्विनश्यत्यवलोकनात्। तथैतत्प्रेक्षणाच्छान्तिमेति संसारदुःखिता। युक्तियुक्तार्थवाक्यानि कल्पितानि पृथक् पृथक्। दृष्टान्तसारसूक्तानि चास्यां प्रकरणानि षट्। वैराग्याख्यं प्रकरणं प्रथमं परिकीर्तितम्। विरागो वर्धते येन सेकेनेव मरौ तरुः। अनुबन्धेन सहितं दिष्टतत्त्वनिरूपणम्।
सार्धं सहस्रं ग्रन्थस्य यस्मिन् हृदि विचारिते। प्रकाशाच्छुद्धतोदेति मणाबिव सुमार्जिते। मुमुक्षुव्यवहाराख्यं ततः प्रकरणं कृतं सहस्रमात्रं ग्रन्थस्य युक्तिग्रन्थेन सुन्दरम्। स्वभावो हि मुमुक्षूणां नराणां यत्र वर्ण्यते। अथोत्पत्तिप्रकरणं दृष्टान्ताख्यायिकामयम्। सप्तग्रन्थसहस्राणि विज्ञानप्रतिपादकं जागति द्रष्टृदृश्यश्रीरहं त्वमिति रूपिणी। अनुत्पन्नैवोत्थितेव यत्रेति परिवर्ण्यते। यस्मिन् श्रुते जगदिदं श्रोतान्तर्बुध्यतेऽखिलम्। सास्मद्युष्मत्सविस्तारं सलोकाकाशपर्वतं पिण्डग्रहविनिर्मुक्तं निर्भित्तिकमपर्वतम्। पृथ्व्यादिभूतसहितं सङ्कल्प इव पत्तनं स्वप्नोपलम्भ भावाभं मनोराज्यवदाततम्। गन्धर्वनगरप्रख्यमर्थशून्योपलम्भनात् द्विचन्द्रबिभ्रमाभासं मृगतृष्णाम्बुवर्तनम्। नौयानलोलशैलाभं सत्यलाभविवर्जितं चित्तभ्रमपिशाचाभं निर्बीजमपि भासुरम्। कथार्थप्रतिभासाभं व्योममुक्तावलीनिभं कटकत्वं यथा हेम्नि तरङ्गत्वं यथाम्भसि। यथा नभसि नीलत्वमसदेवोत्थितं सदा। अभित्तिरङ्गरहितमुपलब्धिमनोहरम्। स्वप्ने वा व्योम्नि वा चित्रमकर्तृचिरभासुरम्।
भासुरम् अवह्निरेव वह्नित्वं धत्ते चित्रानलो यथा। दधात्येवं जगच्छब्द रूपार्थमसदात्मकम् तरङ्गोत्पलमालाभं दृष्टनृत्यमिवोत्थितम्। चक्रचीत्कारपूर्णस्य जलराशिमिवोद्यतम् शीर्णपत्रं भ्रष्टनष्टं ग्रीष्मे वनमिवारसम्। मरणव्यग्रचित्ताभं शिलागृहगुहास्पदम् अन्धकारगुहैकैक नृत्तमुन्मत्तचेष्टितम्। प्रशान्ताज्ञाननीहारं विज्ञानशरदम्बरं समुत्कीर्णमिव स्तम्भे चित्रं भित्ताविबोधितम्। पङ्कादिवाभिरचितं सचेतनमचेतनं ततः स्थितिप्रकरणं चतुर्थं परिकल्पितम्। त्रीणि ग्रन्थसहस्राणि व्याख्यानाख्यायिकामयम् इत्थं जगदहं भाव रूपस्थितिमुपागतम्। द्रष्टृ दृश्यक्रमं प्रौढमित्यत्र परिकीर्तितम्। दशदिङ्मण्डलाभोग भासुरोऽयं जगद्भ्रमः। इत्थमभ्यागतो वृद्धिमिति तत्रोच्यते चिरम्। उपशान्तिप्रकरणं ततः पञ्चसहस्रकम्। पञ्चमं पावनं प्रोक्तं युक्तिसन्ततिसुन्दरम्। इदं जगदहं त्वं च स इति भ्रान्तिरुत्थिता। इत्थं संशाम्यतीत्यस्मिन् कथ्यते श्लोकसङ्ग्रहैः। उपशान्तिप्रकरणे श्रुते शाम्यति संश्रुतिः। प्रभ्रष्ट चित्रसेनेव किञ्चिल्लभ्योपलम्भना। शतांशशिष्टा भवति संशान्तभ्रान्तरूपिणी। अन्यसङ्कल्पचित्तस्था नगरश्रीरिवासति।
अलभ्यवस्तुपार्श्वस्थ स्वप्नयुद्धचिरारवा। शान्तसङ्कल्पमत्ताभ्र भीषणाशनिशब्दवत्। विस्मृतस्वप्नसङ्कल्प निर्माणनगरोपमा। भविष्यन्नगरोद्यान प्रसूबन्ध्यामलाङ्गिका। तस्या जिह्वोच्यमानोग्र कथार्थानुभवोपमा। अनुल्लिखितचित्रस्य चित्रव्याप्तेव भित्तिभूः। परिविस्मर्यमाणार्थ कल्पनानगरी निभा। सर्वर्तुमदनुत्पन्न वनस्पन्दा स्फुटाकृतिः। भाविपुष्पवनाकार वसन्तरसरञ्जना। अन्तर्लीनतरङ्गौघ सौम्यबारित्सरित्समा। निर्वाणाख्यं प्रकरणं ततः षष्ठमुदाहृतम्। शिष्टो ग्रन्थः परिमाणं तस्य ज्ञानमहार्थदः। बुद्धे तस्मिन् भवेच्छ्रेयो निर्वाणं शान्तकल्पनम्। अचेत्य चित्प्रकाशात्मा विज्ञानात्मा निरामयः। परमाकाशकोशाच्छः शान्तसर्वभवभ्रमः। निर्वापित जगद्यात्रः कृतकर्तव्यसुस्थितः। समस्तजनतारम्भ वज्रस्तम्भो नभो निभः। विनिगीर्ण यथासङ्ख्य जगज्जालातितृप्तिमान्। आकाशीभूतनिःशेष रूपालोकमनस्कृतिः। कार्यकारणकर्तृत्व हेयादेय दृशोज्झितः। सदेह इव निर्देहः स संसारोऽप्यसंसृतिः। चिन्मयो घनपाषाण जठरापीबरोपमः। चिदादित्यस्तपल्लोकानन्धकारो परोपमम्। परप्रकाशरूपोऽपि परमान्ध्यमिवागतः। रुद्धसंसृतिदुर्लीलः प्रक्षीणाशाबिभेदः।
विषूचिकः। नष्टाहङ्कारवेतालो देहवान् कलेवरः। कस्मिंश्चिद्रोमकोट्यग्रे तस्येयमवतिष्ठते। जगल्लक्ष्मीर्महामेरोः पुष्पे क्वचिदिवालिनी। परमाणौ परमाणौ चिदाकाशः स्वकोटरे। जगल्लक्ष्मीसहस्राणि धत्ते कृत्वाथ पश्यति। विततता हृदयस्य महामतेर्हरिहराञ्जलक्षशतैरपि। तुलनमेति न मुक्तिमतो यतः। प्रविततास्ति निरुत्तमवस्तुनः। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये मुमुक्षुव्यवहारप्रकरणे ग्रन्थसङ्ख्यादिवर्णनं नाम सप्तदशः सर्गः। अब इस सत्रहवें सर्ग में ग्रंथ की संख्या के विभाग का वर्णन किया गया है। पृथक पृथक वर्णनीय अर्थों से तथा गुणों से भिन्न भिन्न प्रकरणों में कौन कौन से विषय संग्रहित हैं, ये सब वर्णन इस सत्रहवें सर्ग में किया है। श्री वशिष्ठ जी बोले, हे राम जी, इस प्रकार जिसके अंतःकरण में विचार, शम और संतोष आदि विवेक की संपत्ति प्राप्त हो जाती है, वही ज्ञानोपदेश सुनने का अधिकारी है। जैसे नीतिशास्त्र का अधिकारी राजा होता है, वैसे ही। मूर्खों के संग से पृथक रहने वाले तथा शुद्ध विचार वाले मनुष्य का अंतःकरण महान आशय से युक्त ऐसे निर्मल रहता है। जैसे शरद ऋतु के चंद्रमा के प्रकाश से मेघ रहित आकाश निर्मल प्रतीत होता है। हे राम जी, उक्त गुणों की अखंडित लक्ष्मी से संपन्न आप मन के अज्ञान को नाश करने वाली बख्शमाण मेरी वाणी को सुनिए। जिस पुरुष का पुण्य रूपी कल्प वृक्ष फलों के भार से झुक जाता है, वही पुरुष मुक्ति के लिए इस ग्रंथ को सुनने का उद्यम करता है।
परम पवित्र, उदार, उत्तम अर्थ सहित और परम ज्ञान को देने वाले वचनों का पात्र मुक्ति के लिए धर्मात्मा ही पुरुष होता है, न कि विचार रहित अधम पापी मनुष्य। सारभूत अर्थों से पूर्ण उपनिषद के तुल्य तथा मोक्षदायक मोक्षोपाय नाम वाली यह वाणी योग वासिष्ठ ग्रंथ बत्तीस हज़ार बत्तीस सहस्र श्लोकों में प्रसिद्ध की गई है। जिस प्रकार दीपक से निद्रा रहित पुरुष की इच्छा बिना भी प्रकाश होता है और उससे सब पदार्थ उसको दिखाई पड़ने लगते हैं, इसी प्रकार इस संहिता को सुनने से निर्वाण माने मोक्ष ज्ञान उत्पन्न होता है। उत्तम रीति से विचार पूर्वक स्वयं ज्ञात अथवा दूसरों के सम्मुख वर्णन की हुई अथवा दूसरे से सुनी हुई यह संहिता गंगा जी के समान शीघ्र ही पापों को शांत करती है और अनंत सुख देती है। जिस प्रकार रज्जु के वास्तविक रूप के जानने से रज्जु में सर्प की भ्रांति शीघ्र ही मिट जाती है, इसी प्रकार ग्रंथ को विचार पूर्वक देखने से संसार का दुख शांत हो जाता है। युक्ति सहित अर्थ वाले वाक्य सहित तथा उत्तम दृष्टांतों के द्वारा आख्यान सहित छह प्रकरण इस ग्रंथ में हैं। इस ग्रंथ का प्रथम प्रकरण वैराग्य नामक है, जिससे वैराग्य की वृद्धि ऐसे होती है जैसे जल के सींचने से मरुस्थल के वृक्ष की वृद्धि होती है। इसमें पंद्रह सौ श्लोक, पंद्रह सौ श्लोकों से युक्त प्रकरण के भली भांति विचार करने से विषयों में दोष का परिज्ञान होकर के मलिनता की निवृत्ति ऐसे होती है जैसे शुद्ध किए हुए मणि में। उसके अनंतर मुमुक्षु व्यवहार नामक दूसरा प्रकरण है। इसमें एक सहस्र एक हज़ार युक्ति सहित उत्तम श्लोकों की संख्या सहित इसको रचा गया है, जिसमें मुमुक्षु मनुष्यों के स्वभाव का वर्णन उत्तमता पूर्वक किया गया है। इसके अनंतर दृष्टांत और आख्यायिकाओं से पूर्ण उत्पत्ति प्रकरण है। इस प्रकरण में सात हज़ार श्लोक ज्ञान के प्रतिपादक हैं। अहम और त्वम, इन दो पदों का निरूपण निरूपण करने वाली दृष्टा और दृश्य के भेद से विचित्र यह जगत की संपत्ति आकस्मिक मन के संकल्प से उत्पन्न हुई है, इसका इसमें वर्णन किया गया है। इसके सुनने से श्रोता के अंतःकरण में ही संपूर्ण जगत की यथार्थ दशा जान पड़ती है। इस प्रकरण में त्वम और अहम पद के अर्थ ब्रह्मांडों के विस्तार और ब्रह्मांड लोकाकाश और पर्वत मूर्तिमान द्रव्य से रहित भेद रूप भित्ति से शून्य और इसी से पर्वत आदि से वर्जित, पृथ्वी आदि पंचभूतों से शून्य, संकल्प नगर के तुल्य, स्वप्न में प्राप्त पदार्थ के सदृश, भासमान, प्रतीयमान और मनोराज्य के तुल्य व्याप्त यह जगत है, इस प्रकार वर्णन किया गया है। अर्थ की अप्राप्ति से गंधर्व नगर के दो चंद्र के भ्रम के समान अथवा मृग तृष्णा के जल के समान। नौका के गमन में चंचल पर, पर, पर्वत के सदृश सत्यलाभ से वर्जित चित्त के भ्रम से कल्पित और पिशाच के तुल्य माया रूप कारण के मिथ्या होने से और ब्रह्म के निर्विकारी होने से निर्बीज होने पर भी प्रकाशमान होता है। इस तरह से माया का निरूपण किया है। श्रवण की आसक्ति में कथा के अर्थ के समान भासमान आकाश की मुक्तावली के सदृश सुवर्ण में कटक और जल में तरंगों के समान यह अनिर्वचनीय रूप है।
आकाश की नीलिमा के समान असत रूप से सदा प्रतीयमान, बिना भित्ति और बिना रंग के चित्र के समान, पूर्व के अनुभव मात्र से अति मनोहर दिखाई देता है। स्वप्न अथवा आकाश में जैसे बिना कारण के प्रकाशमान चित्र तथा चित्र लिखित अग्नि के समान प्रकाशमान, यह जगत अभाव रूप होकर भी जगत के शब्द और अर्थ को धारण करने वाला है। तरंगों में कमल की माला के समान स्मरण से प्रथम दृष्ट नृत्य के तुल्य ये मन में खड़ा हो जाता है। उत्तान सोने वाले चक्रवाक के शब्द से पूर्ण आकाश के देखने से कल्पित जलराशि के समान तथा सूखे हुए पत्र सहित इसी से छाया और फल की संपत्ति से रहित नष्ट भ्रष्ट ग्रीष्म ऋतु के वन के समान। मृत्यु के समय में व्याकुल चित्त के सदृश पर्वतों की गुफाओं के समान अंधकार युक्त और भयंकर गुफाओं में उन्मत्त चेष्टा सदृश एक एक जीव के नृत्य के समान है। वास्तव में शांत है। अज्ञान रूपी निहार कुहरे, जिसमें ऐसा विज्ञान रूपी शरद ऋतु के निर्मल आकाश के समान, खंबे में खुदी हुई मूर्ति आदि के समान अथवा भित्ति में रचे हुए चित्र के समान। जैसे मृत्तिका आदि से बना हुआ पदार्थ वास्तव में मृत्तिका रूप ही है, इसी तरह ब्रह्म में भ्रांति से कल्पित जगत वास्तव में ब्रह्म रूप ही है। यह ज्ञान इस प्रकरण के सुनने वाले को हो जाता है। इसके अनंतर स्थिति प्रकरण नामक चतुर्थ प्रकरण है, जिसमें तीन हज़ार श्लोकों में ब्रह्म और जगत के विषय में व्याख्यान किया गया है और अनेक कथाएँ हैं। इस प्रकार जगत रूप से तथा भोक्ता भोग्य रूप से अहम भाव से स्थिति को प्राप्त हुआ है। ब्रह्म ही दृष्टा दृश्य भाव को स्वीकार करता है, यह वर्णन किया गया है। दस दिशा मंडलों में प्रकाशमान ब्रह्म ही इस जगत का भ्रम है। इस प्रकार से ब्रह्म ही जगत रूप से वृद्धि को सनातन काल से प्राप्त हुआ है। इस विषय का वर्णन स्थिति प्रकरण में किया गया है। इसके अनंतर पाँच सहस्र श्लोकों का उपशम प्रकरण है। यह पंचम उपशम प्रकरण युक्तियों के समूह से अतिरमणीय है। यह जगत अहम, त्वम और तद, यह भ्रम इस प्रकार से हुआ और इस प्रकार से इस भ्रम की शांति होती है इत्यादि का विषय इस प्रकरण में कहा गया है। और इसको सुनकर यथोक्त साधन करने से जीवन मुक्ति द्वारा क्लेश क्षीण होने से दग्ध बीज के सदृश जगत के भ्रम नष्ट हो जाते हैं। तथा किंचित आश्रययुक्त चित्र लिखित सेना के समान छिन्न भिन्न शतांश शेष भली भांति शांत और भ्रांति रहित यह संसार हो जाता है। संकल्प करने वाले पुरुष के निकट दूसरे पुरुष के स्वप्न में धन की प्राप्ति रहित युद्ध में दीर्घकाल तक शब्दयुक्त दूसरे के संकल्प से चित्त में स्थित नगर की शोभा के समान यह संसार उत्तर भूमिका के जीतने से मिथ्या प्रतीत होने लगता है। सर्वथा निवृत्त संकल्प से कल्पित मत्त गज के समान अति भयंकर मेघ और वज्र के शब्द के तुल्य विस्मृत स्वप्न में रचित नगर के समान भविष्यत नगर की रमणीय वाटिका में पुत्रवती और विमल अंग वाली बंध्या की जिह्वा से वर्णित और उसी बंध्या के उग्र वीर पुत्रों की कथा के तुल्य यह संसार भान होता है। और बिना लिखे चित्र से पूर्ण भित्ति के तथा कल्पित नगर की शोभा के तुल्य सब ऋतु के अनुत्पन्न बन की अलक्ष्य आकृति के भावी पुष्प बन के आकार सहित बसंत के रस के रंग के तथा तरंग शून्य निश्चल जल के समान यह संसार इस प्रकरण के अनुभव से प्रतीत होता है। इसके अनंतर छठा निर्वाण नामक प्रकरण कहा गया है।
शेष चौदह हज़ार श्लोक इसका परिमाण है। इसका ज्ञान महान अर्थदायक है। इसके ज्ञान से मूल अविद्या के नष्ट हो जाने से कल्पना रहित मोक्ष रूप कल्याण प्राप्त होता है। इस प्रकार का श्रोता विषय रहित प्रकाश तथा ज्ञान रूप निरामय हार्दाकाश के समान निर्मल और संपूर्ण संसार के भ्रम से रहित हो जाता है तथा जगत यात्रा को समाप्त करने वाला कृतकृत्य वज्रमणि के खंभे के सदृश अविकार रूप होने से वस्तु के प्रतिबिंब मात्र को ग्रहण करने वाला और सब जनसमूह तथा उनके आरंभों का आधार हो जाता है। तथा अनेक संख्यायुक्त जगत के जालों का अंतःकरण में ही भान होने से अत्यंत तृप्त हो जाता है और बाह्येंद्रियों से भी भोग उसके मन में शून्याकार प्रतीत होते हैं। कार्य, कारण, कर्तृत्व में स्वीकार और परित्याग दृष्टि से रहित, देह सहित होने पर भी देह रहित, संसार सहित होने पर भी संसार रहित वह पुरुष हो जाता है। चित रूप घन पाषाण के दीर्घ निश्छिद्र उदर के समान चिदादित्य रूप अज्ञान कल्पित लोकों को अपनी चिदाकार वृत्ति से प्रदीप्त और आलोक से प्रकाश करता हुआ भी वास्तविक में दृश्य रूप न होने से स्वयं अंधकारोपम परम प्रकाश होने पर भी अंधता को प्राप्ति के समान संसार की दुष्ट लीलाओं का अवरोध करने वाला और आशा रूप विसूचिका से वर्जित वह पुरुष हो जाता है। अहंकार रूप बेताल से रहित और शरीरवान होने पर भी अशरीर हो जाता है। उसके रोम के अग्रभाग में यह संपूर्ण ब्रह्मांड की लक्ष्मी ऐसे निवास करती है जैसे महामेरु के बृहत पुष्प के किसी एक देश में भ्रमरी निवास करती है।
अपने अंतःकरण में कल्पित आकाश के परमाणु परमाणु में जगत की अनंत लक्ष्मी को धारण करता है और उनका निर्माण करके पुनः अपने में ही देखता है। हे रामचंद्र जी, जीवन मुक्त पुरुष का हृदय परमात्म स्वरूप ही है। उसकी तुलना लाखों लाखों हरिहर तथा ब्रह्मा से भी नहीं हो सकती, क्योंकि मुक्त पुरुष की व्यापकता, अनंतता तथा आनंदता पराकाष्ठा के आश्रयभूत ब्रह्म के तुल्य है। इत्यार्षे वासिष्ठ रामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्ते मोक्षोपाये भाषानुवादे मुमुक्षुव्यवहारप्रकरणे ग्रन्थसङ्ख्यादिवर्णनं नाम सप्तदशः सर्गः।